शरश्टर कच्च की दिस्टिक्स पर हेवी रेंफल जारी है विंड स्पेट 60 to 80 किलमेटर्स पर आवर चल रहा है सेंट्रिक पास विंड स्पेट 115 to 125 किलमेटर्स पर आवर है लेंफल प्रोसेस अभी शुरू हो गया है ए लेंफल प्रोसेस मीड नाइट तक कम्प्लिट होगा हम एई उमीद करते हैं कि वाई मीड नाइट साइक्लोन की पूरे हिस्सा लेंड की उपर रहेगा अभी जो फर्वार्ड सेक्टर है वाल क्लाउड रिजिन की वो अभी स्वराश्टर कच्च की जो पोस्टल डिस्टिट्स के इसमें एंटर कर रहा है वहाँ विंड बढ़ रहा है और रैंफल भी बढ़ रहा है स्टर्म सर्ज यानि टाइडल वेफ का इंटेंसिटी भी ध्रे-ध्रे बढ़ेगा सो अभी से शुरू करके विड नाइट तक जो पिरियड है वो सबसे डेंजरस पिरियड है सबसे ज़्यादा वेजर होगा सबसे ज़्यादा स्ट्रोंग वेज़ होगा और सबसे ज़्यादा टाइडल वेफ होगा और ये लेंटफल प्रोसेस कम्प्रीट होने के लिए तोगा ज़्यादा टाइम पे चल रहा है इसलिए लेंड क्रोस करने के लिए और चार घंटा के आसपास टाइम लग सकता है श्राइब इंग्लिस और निपर जैवा इंगल नियुक्ता नियुक्त नियुक्त वेडिशन को भीडिवा नियुक्त पार्ण धिपरजाए इंगलुक्त पार्ण पार्ण। प्रेप घॉटीज भाफे रिजुटेट यूट शुरॉटेट अवरण स्वीज़गे प्रेजिट आप फिर से मानभी और धूज़ वर बगुछें प्रेड यूजब हैंन। बेटेन से डिराची और मांद्भी और थो जखाव पूजराफ इफुजराफ यह जाव कोट अची पूजराफ थे शेयुटाफ जखाव जखाव पोट इंट अरबेंश जखाव पूजराप्ट्ट इस वहाँ कर दोड़ के इस तान। 15 km पर वर वीध वालओ क्यूब राव बाव ओरेजिए। इस वालओ रिजिए इंती के जाए हैं पोष्पल बाज़ उलाजर इंदक हर सबस्क्राइब भूज़ इस घीडिताब प्राईब इस इस पास, हम लोगहिस इस बिदिस्न बाज़ ओर्नेख उट्यूलाजर इस अश्टीमिय इस अटेप्टेपि जो इसकेश्टिझां इस इस इंद्यूलिए, को विदो लगन अपनल खफ़ प्रेवनीन प्रेकी रंप प्रर्णों को सबस्थ को साफ़ है और जो प्रेवर से रेकी कमें प्रेव लगए when में झाती।